अब जल्द ही खुलने वाला है महिंद्र शुकला का नजाय जौला गुडिया रानी का पुरा सच सब के सामने क्योंकि जहां एक तरफ अब गुडिया उस बाग से सही सलामत पुरी तरह से घर वापस लोटाई हैं तो वहीं दूसरी तरफ आज बिर्जु का दिल गुडिया के लिए नहीं थम रहा था तो बिर्जु ने गुडिया के दीवाली विस करने के लिए परी के मोबाईल पर विडियो कॉल किये थे अलांकि वो फोन अब परी के वहाँ पहुँचने से पहले ही परी के दादी ने उठा चुकी थी, जिससे यहाँ पर फिर एक और बार दादी अपना सच्चाई परी और सारे घरवाले के सामने आने से रोग चुकी है, लेकिन अब महेंदर शुकला के कहने पर पुरा शुकला फैमिली सिटी सेंटर की आतिश बाजी देखने के लिए उस घर से जब बाहर चला जाता है, लेकिन यहाँ दादी जो रहती है वो अब घर पर अकेला रुप जाती है, मगर अब गुडिया दादी से वो सारे राज उगलवाने के लिए उनके आगे भूत बन कर आ चुकी है, जिससे यहाँ पर अब दादी की मुश्किलें गुडिया के उस रूप में आने से और ज्यादा बढ़ चुका है, वही जब दादी गुडिया से कहती हैं कि तुम्हें शेर ने ऐसे कैसे छोड़ दिया, तब गुडिया दादी के डराते हुए कहती हैं कि शेर ने मुझे सब नोच-नोच कर खा गया, लेकिन गुडिया के आत्मा दादी से यही सवाल करता है कि आपने मुझे क्यों मारा अगर आप इसका जवाब जब तक नहीं बता देती तब तक मेरी आत्मा ऐसी तडपती ही रहेगी लेकिन आगे देखना ये बहुत ही ज्यादा दिल्चस्पी होगा कि अब गुडिया दादी से वो अपना पुरा सच कब तक हासिल कर रही है